तो बच्चों कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ का जो आपका इंग्लिश कोर्स सब्जेक्ट है, जिसका सब्जेक्ट कोड है आपका थ्री ज़ीरो वन। तो इसका जो आपका मिड टर्म का एग्जाम होने वाला है उसके लिए एक इंपॉर्टेंट सैम्पल क्वेश्चन पेपर इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। और ये सैम्पल पेपर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है बच्चों, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे इस सैम्पल पेपर के अंदर, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके पेपर में डिट्टो रिपीट हो सकते हैं। इस बात की बहुत ज़्यादा संभावना है, क्योंकि इस सैम्पल पेपर को डिज़ाइन करते वक्त उन्हीं क्वेश्चंस को यहाँ पर पिक किया गया है जो पिछले दस साल के पेपर के अंदर बार बार रिपीट होते हुए आए हैं। ठीक है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह से इंग्लिश के और भी सैम्पल पेपर की वीडियोस एंड आपका जो वन शॉट का वीडियो होता है, इंपॉर्टेंट अदर क्वेश्चंस हो जो हैं हमारे, ठीक है, चाहे आपका नोटिस का फॉर्मेट हो या अदर ग्रामर के पोर्शन की चीज़ें हो, उनकी वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहें। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, क्योंकि ये इंग्लिश कोर का हमारा सैम्पल पेपर की सीरीज़ का पहला वीडियो है। ठीक है, तो अगर आप इस वीडियो पर, मैं लाइक का टारगेट सेट कर देता हूँ, अगर आप इस वीडियो पर एक हज़ार लाइक पूरे कर देते हैं तो मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि कम से कम पाँच सैम्पल पेपर आपको करवाऊंगा इंग्लिश कोर के latest syllabus and latest pattern के साथ, प्लस में दोनों बुक की वन शॉट की वीडियो आपके लिए कवर कर दूंगा, जिसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको बता दूंगा एंड अदर जो ग्रामर की चीज़ें होती हैं वो भी कोशिश करूंगा करवाने की। ये दो चीज़ें तो पक्का प्रॉमिस है कि मैं आपको करवा ही दूंगा। ये जय सर अर्थात एनसीईआरटी वाले सर का वादा है आप सभी बच्चों से। तो थाउजेंड लाइक्स कंप्लीट करवा दीजिएगा। ठीक है, चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्लास ट्वेल्थ है हमारा, सब्जेक्ट है इंग्लिश कोड, जिसका सब्जेक्ट कोड है आपका थ्री जीरो वन। इंग्लिश का जो आपका पेपर होगा वो तीन घंटे का होगा एंड मैक्सिमम मार्क्स जो आपके रहने वाले हैं वो एट्टी रहने वाले हैं, यानी कि अस्सी नंबर का आपका पेपर आएगा। नीचे चले तो यहाँ पर आपको जनरल इंस्ट्रक्शंस दिया गया है। जनरल इंस्ट्रक्शंस में बताया गया है कि जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा उसके अंदर तेरह क्वेश्चंस आपके होने वाले हैं और जो भी क्वेश्चंस होंगे वो कंपलसरी रहने वाले हैं। ठीक है, and this question paper contains three section, यानी कि ये आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो तीन सेक्शंस के अंदर बटा हुआ होगा। सेक्शन ए जो रहेगा आपका वो रीडिंग स्किल्स का रहेगा, जिसके अंदर आपको पता ही होगा कि जो आपका अनसिंग पैसेज वगैरह होता है वो आता है। ठीक है, एंड सेक्शन बी जो रहेगा वो आपका क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स वाला रहेगा, जिसके अंदर नोटिस वगैरह या आर्टिकल वगैरह ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। एंड सेक्शन सी जो रहेगा वो आपका लिटरेचर वाला रहेगा, यानी कि इसके अंदर जो आपकी दोनों बुक्स है फ्लेमिंगो एंड विस्टास वाली, उससे क्वेश्चंस यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे सेक्शन सी के अंदर। आगे चले तो यहाँ पर बताया गया है कि attempt all questions based on specific instructions for each part, write the correct question number and part thereof in your answer sheet. ठीक है, तो यहाँ पर बोला गया है कि जो भी क्वेश्चंस है।
उनके लिए इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिए गए हैं अलग अलग पार्ट्स के अंदर, तो आपको वो देख करके आंसर लिखना है। एंड आंसर लिखते वक्त किसी भी क्वेश्चन का आपको ध्यान में रखना है कि करेक्ट क्वेश्चन नंबर आप ज़रूर लिखें। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आप क्वेश्चन नंबर सेकंड का यहाँ पर आंसर लिख रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि क्वेश्चन नंबर वहाँ पर फाइव लिख दे और फिर वो आंसर लिखे, ठीक है। आंसर तो आपका सेकंड का है और आपने गलत क्वेश्चन नंबर डाल दिया तो आपके मार्क्स कट जाएंगे, है कि नहीं। तो वही चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। एंड आगे चले तो यहाँ पर बोला गया है separate instructions are given with each question part whenever necessary the prescribe word limit will answering the question, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर बोला गया है कि इंस्ट्रक्शंस वगैरह अलग अलग से दी गई हैं, तो आप उसको देख करके आंसर लिखिएगा। आगे यहाँ पर लास्ट में ये बोला गया है कि वर्ड लिमिट का ध्यान रखिएगा, जो वर्ड लिमिट आपको दिया गया है उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर लिखना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें रही जो आपका मिड टर्म का एग्जाम होने वाला है इंग्लिश कोर का, उससे संबंधित। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और सेक्शन वाइज देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन हमसे पूछे जा रहे हैं, कैसे हम उनका आंसर लिख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बच्चों।
सेक्शन ए के अंदर जो कि आपका रीडिंग वाला रहने वाला है और 20 मार्क्स का रहेगा, ठीक है, यानी 20 नंबर का आपका सेक्शन ए रहने वाला है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके। पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्या है कि read the passage given below. यहाँ पर जो पैसेज आपको दिया गया है इसको रीड करना है, इसके बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसका आंसर आपको देना है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर। देखिए कुछ इस प्रकार से आपका ये पैसेज दिया गया है कि घोस्ट नेट्स आरंट जो है सो कि super natural but they are जो है सो कि legitimately scary. A ghost net is a fishing net that's been lost और जो है सो कि अबेंडेंड इन द ओशन. कहने का मतलब यह है कि जो आपका घोस्ट नेट होता है, घोस्ट नेट मतलब यहाँ जाल की बात कर रहा है। आप देखते होंगे कि समुद्रों के अंदर जो है ना, जो मछली पकड़ने वाला जाल होता है, इस तरह से फेंक दिया जाता है। फिर क्या होते हैं वो एकदम मतलब ना घातक रूप ले लेते हैं। क्यों? क्योंकि भैया घोस्ट नेट जब फेंका जाता है समुद्रों के अंदर तो उससे मछलियां ही नहीं, मछलियों के साथ बहुत सारे समुद्री जीव जो है उसके अंदर फंसते चले जाते हैं। कई बार क्या होता है घोस्ट नेट जो है खो जाता है। अब खोने से क्या होता है कि जो मतलब जैसे फिशर होता है, जो आपको मछली पकड़ने वाले होते हैं, ठीक है, वो उसको ढूंढ नहीं पाते हैं। अब वो समुद्र में ऐसे ही बह रहा है, बह रहा है, और उसमें मछली भी आ रही है, सारे जितने जीव जंतु है फंसते जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है पूरे समुद्री जीवन के लिए, यानी कि ओशन लाइफ के लिए। तो इसी तरह से यहाँ पर बताया गया है। कई बार क्या होता है कि जो आपका घोस्ट नेट होता है उसको यूं ही छोड़ दिया जाता है समुद्रों के अंदर, तो वो और भी ज़्यादा खतरनाक होता चला जाता है। इस तरह से यहाँ पर ये पैसेज दिया गया है। वीडियो को पॉज करके आप पूरा का पूरा पैसेज रीड कर सकते हैं। इसके बेसिस पे जो हमसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसका आंसर हम लोग देने का प्रयास करेंगे, क्योंकि भैया पूरा पैसेज अगर पढ़ने लग गए तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो इस तरह से दिया गया है, वीडियो पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। इसी के बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसका आंसर आपको देना है। बहुत सारे बच्चे ये भी बोलते हैं कि सर यहाँ पर जो आपका अनसीन पैसेज वगैरह ये जो आता है ये कहाँ से आता है? तो यहाँ पर देखो एक चीज मैं आपको बताऊंगा, ये सिलेबस से नहीं आता है, आपका आउट ऑफ सिलेबस रहता है। और जो ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहा होता है या फिर कुछ आपका अलग से अगर देना चाहते हैं टीचर लोग तो वहाँ से भी दे सकते हैं। जैसे अभी जी ट्वेंटी चल रहा है, ठीक है, अभी आज तो खत्म हो गया जी ट्वेंटी, कल ही खत्म हो गया था, यानी दस तारीख को ही आपका जी ट्वेंटी खत्म हो गया था। तो हो सकता है आपका जो इस तरह का पैसेज है वो जी ट्वेंटी के ऊपर दे दे या किसी गेम के ऊपर दे दे, तो कहीं से भी दिया जा सकता है। लेकिन हाँ, ये चांसेस रहता है कि जो अभी करंट में चल रहा है चीज़ें उसके ऊपर भी दिया जा सकता है, ठीक है, ये चांसेस रहता है। तो आपका अनसिंग पैसेज करने का बेस्ट तरीका यही है कि आप प्रैक्टिस करिए। जितना ज़्यादा आप अनसिंग पैसेज का प्रैक्टिस करेंगे टाइमर लगा करके कि हाँ एज इट इज मैं पेपर देने बैठा हूँ और चलो अनसिंग पैसेज का प्रैक्टिस करता हूँ, तो उतना ज़्यादा आपके लिए आसान होगा पेपर के अंदर अनसिंग पैसेज को सॉल्व करना, ठीक है। तो ये चीज़ें आप समझ के चलिए और करते रहिए, आपका इंग्लिश का पेपर बहुत अच्छा जाएगा। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर इस तरह से आपका ये पैसेज दिया गया है और इसके बेसिस पे क्वेश्चन वहाँ पूछा जाएगा, उसका आंसर हमें देना है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है कि based on your understanding of the passage answer the questions given below one into ten. यानी कहने का मतलब ये है कि जो भी आपने इस पैसेज को पढ़ा, समझा, जो भी आपकी अंडरस्टैंडिंग है उसके बेसिस पे क्वेश्चंस को आपको पढ़ना है और फिर आंसर लिखना है। तो चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्या है कि complete the sentence by choosing an appropriate option. यानी कि आपको सेंटेंस को कंप्लीट करना है, जो भी करेक्ट ऑप्शन लग रहा है उसको चूज करके। तो यहाँ पर सेंटेंस क्या है भैया कि ghost nets have been named so because they, so because they is are not owned by anyone. कहने का मतलब यह है कि जो आपका घोस्ट नेट होता है, जिसको आप भूत जाल भी कह सकते हैं, इसका भूत जाल जो इसका नाम है इसलिए रखा गया है क्योंकि ये जो है किसी के द्वारा भी ओन नहीं है, यानी कोई इसका मालिक नहीं होता है, ठीक है। तो इसीलिए इसको घोस्ट नेट कहा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है हमारा, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि comment on the writer's reference, ठीक है, यानी कि जो राइटर का रेफरेंस है उसके ऊपर आपको कमेंट करना है कि घोस्ट नेट जो होते हैं, पैराग्राफ वन में बताया गया है, एक हेल्थ प्रॉब्लम है ओशंस के लिए, यानी महासागरों के लिए, ठीक है। तो इसके ऊपर जो है आपको आंसर लिखना है। तो कुछ इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं कि the ghost nets are the reason the marine life is frequently sick, if not address this health issue would soon be chronic. कहने का मतलब यह है कि जो आपका समुद्री जीवन है ये बीमार मतलब हो रहा है, या कह लीजिए इसका बीमारी का जो कारण है ये घोस्ट नेट ही है। क्योंकि देखो घोस्ट नेट आप क्या समझ रहे हैं कि हाँ भैया एक मछली पकड़ने वाले ने इस तरह से जाल फेंक दिया समुद्र में, अब वो क्या होगा कि समुद्र की लहरों से किनारे आ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। वो क्या होता है ना, समुद्र के अंदर जाता जाता है, जाता जाता है, जिससे क्या होता है कि वहां पर जो भी लाइफ है, यानी जो भी जीव वगैरह है, जैसे आपका शार्क वगैरह हो गया, मैं मछली बना रहा हूँ यहाँ पर, ड्राइंग बहुत खराब है भाई, जज मत करना, ठीक है। तो इस तरह से मछली हो गया आपका, या छोटे मोटे जीव हो गए, सब इसके अंदर ना फंसते चले जाते हैं, फंसते चले जाते हैं। फिर क्या होता है, वो निकल तो सकते नहीं, उनके पास इतना दिमाग तो है नहीं, फिर ये बहुत बड़ा जाल बन जाता है इस तरह से, और बहुत सारे जो है सो कि समुद्री जीवों को ये मार देता है। और कोई एक मछली पकड़ने वाला जो जाल है वो तो है नहीं समुद्र के अंदर, बहुत सारे ऐसे हमें देखने को मिलते हैं जो अबेंडेंट है इस तरह से, है ना। तो ये बहुत ज्यादा कह सकते हैं एक बड़ा हेल्थ इशू है जो आपका ओशन लाइफ है यानी समुद्री जीवन है उसके लिए। और इसको एड्रेस अगर नहीं किया गया, अगर इसको गंभीरता से नहीं लिया गया यहाँ पर, तो ये बहुत ज़्यादा बड़ी स-, अ, स्वास्थ्य समस्याएँ जो है, अ, उभर करके ला सकता है, या कह लीजिए बड़ी समस्या ये बन सकता है। जल्दी से जल्दी हमें इसके ऊपर एक्शन लेने की जरूरत है। तो इस प्रकार से आंसर आपको लिखना है बच्चों। तीसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है हमसे कि list the two ways being entangled in a ghost net is likely to impact a walrus. यहाँ पर आपको क्लू दिया गया है, think about the type of animal a walrus is. कहने का मतलब यह है कि उन दो तरीकों की सूची आपको बनानी है, लिस्ट बनानी है, जिनसे कि ये जो भूत जाल होता है, हमारा घोस्ट नेट होता है, इसमें फंसने से वॉलरस पर प्रभाव पड़ने की संभावना होती है या संभावना है, ठीक है। आपको क्लू भी दिया गया है कि इस बारे में आपको सोचना है कि जो वॉलरस है वो किस प्रकार का जानवर है, ठीक है। तो आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है कि एंग-, जो है सो कि, अ, एंटेंगल एंड कॉज इंजुरीज, यानी कि उलझना और चोट पहुंचना ये हो सकता है, ठीक है। और क्या हो सकता है, यहाँ पर बताया गया है कि उलझना और दोबारा सतह पर आने से, यानी कि रिसर्फिंग जो होता है वहां पर आने से ये रोकता है। साथ ही साथ leading to death by drowning, यानी कि डूबने से मौत हो जाएगी। तो इस प्रकार से आंसर आपको लिखना है। ये सारा आंसर भैया पैसेज के अंदर से ही आपको मैं यहाँ लिख के बताया हूँ, तो ये मत बोलिएगा सर जी आंसर आप कहाँ से लिख करके बता रहे हो, तो आंसर आपको पैसेज में मिल जाएगा, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना होगा, समझना होगा पैसेज को और उसके बेसिस पे आंसर आपको लिखते हुए चलना होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, चौथा क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा क्या है। चौथा क्वेश्चन जो है आपका फर्स्ट पैराग्राफ का कह रहा है कि select the option that convey the opposite of negligible from word use in paragraph 2। कहने का मतलब ये है कि पैराग्राफ नंबर सेकंड में जो आपका, अ, शब्द इस्तेमाल किया गया है उस, अ, उस विकल्प का चयन करें जो आपका नग्न क्या विपरीत बताता है। तो इसका विपरीत जो है भैया यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि स्मारकीय, ठीक है, मॉन्यूमेंटल हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन देखिए बच्चों यहाँ पर क्या पूछ रहा है हमसे कि the writer would not agree with the given statement, यानी कि जो लेखक है आपके ना वो इस बात से सहमत नहीं है, ठीक है, जो आपका स्टेटमेंट दिया गया है पैराग्राफ नंबर 3 के अंदर। अब कौन सा स्टेटमेंट है भैया कि मोस्ट घोस्ट नेट्स, यानी कि ज्यादातर जो आपका भूत जाल होता है, provide nutrition to marine animals upon जो है सो कि डिसइंटीग्रेशन। कहने का मतलब यह है कि ज्यादातर जो भूत जाल होता है वो समुद्री जानवरों को पोषण प्रदान करते हैं। तो इससे जो राइटर है हमारे ये एग्री नहीं करते हैं, ठीक है। ये बातें आपको पैराग्राफ नंबर 3 में मिल जाएंगी। आगे चलते हैं, यहाँ पर अगला जो हमारा क्वेश्चन है छठा क्वेश्चन फर्स्ट पैसेज का, वो इस तरह से है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि some record share that fishing nets use to be made on common rope using, uh, जो है सो कि natural fibres prior to the 1960s। Based on your understanding of the passage 3 list one major advantage that this had over the fishing nets being used in जैसे कि प्रेजेंट टाइम्स। कहने का मतलब यह है कि कुछ रिकॉर्ड बताते हैं कि 1960 के दशक से पहले मछली पकड़ने के जाल जो है प्राकृतिक रेशे का उपयोग करके सामान्य रूप से रस्सी से बनाए जाते थे, ठीक है। और आपको पैराग्राफ नंबर तीन के समझ के आधार पर बताना है कि वर्तमान समय में उपयोग किए जा रहे मछली के पकड़ने वाले जो जाल होते हैं ना, उनकी तुलना में एक प्रमुख लाभ हमें क्या देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसका आंसर आप कुछ इस प्रकार से लिखेंगे, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जो आपका कृत्रिम फाइबर होता है, ठीक है, उसकी जाल की तुलना में विघटित नहीं होते हैं और बायोडिग्रेडेबल आसानी से विघटित होते हैं। तो इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं कि जो यूज टू बी बायोडिग्रेडेबल यानी कि इजीली ये क्या हो सकते हैं, इनको एक तरह से डिस्पोज किया जा सकता है और artificial fibre net to be not जो है सो कि डिसइंटीग्रेट, कहने का मतलब ये है कि उनको जो है एक तरह से डिस्पोज नहीं कर सकते हम, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं। आगे चलते हैं, सातवां क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि why is it fair to say that commitment and innovation have to go hand in hand to rid the oceans of ghost nets. कहने का मतलब यह है कि यह कहना क्यों उचित है कि महासागरों को भूत के जाल से मुक्त कराने के लिए प्रतिबद्धता और नव जो है कि प्रवर्तन को साथ साथ चलना होगा। तो इस प्रकार से हमारा क्वेश्चन है। तो आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है कि पूरा करने के लिए दृढ़ता या लंबे समय की आवश्यकता होगी, ठीक है। यहाँ पर आप आंसर देख सकते हैं। तो ये मोस्टली देखो जरूरी नहीं है कि सेम पैसेज आपका रिपीट हो जाए पेपर के अंदर, लेकिन प्रैक्टिस कराने के लिए मैं आपको सारे क्वेश्चंस बताता चल रहा हूँ। कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर आप ऐसे भी देख सकते हैं, जैसे आपका आठवां क्वेश्चन हो गया, इसको देख लीजिए, इस तरह से पूछा गया है, आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है, ठीक है। सारे क्वेश्चंस करने की जरूरत भी नहीं है हमें, लेकिन फिर भी प्रैक्टिस के लिए मैं आपको मोस्टली क्वेश्चंस बता रहा हूँ पैसेज के अंदर से कि किस प्रकार से हमारा पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से क्वेश्चन हमारे पूछे गए हैं। आगे चलते हैं, अब हम सीधे दूसरे क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। ये भी हमारा पैसेज वाला ही रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं पैसेज को पढ़ना है और उसके बेसिस पे हमें आंसर्स को देखना है कि क्या करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर हो सकता है। यहाँ पर ये जो पैसेज है हमारा, ये क्या है कि it is generally accepted that the leadership development should be a part of education system responsibility for preparing individuals to participate in a democratic जो है कि प्रोग्रेसिव सोसाइटी, ठीक है, डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव सोसाइटी। कहने का मतलब यह है कि यह आमतौर पर स्वीकार किया गया है, एक्सेप्ट किया गया है कि लोकतांत्रिक और प्रगतिशील समाज में भाग लेने के लिए व्यक्ति को तैयार करने के लिए नेतृत्व जो होता है यानी लीडरशिप जो होता है वो आपका एजुकेशन वगैरह उसके अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि हाँ एक बंदे को एजुकेट करेंगे तो वो आगे चल के एक प्रोग्रेसिव सोसाइटी का पार्ट बनेगा और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट वगैरह इस इसमें जो है एज अ पार्ट बनेगा डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का, ठीक है, यानी लोकतंत्र का एक हिस्सा बनेगा, है ना। तो इस तरह से करके यहाँ पर आपको ये पैसेज दिया गया है, पूरा का पूरा आप रीड कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके।
यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड पैराग्राफ के अंदर इस तरह से है कि 2014 के बारे में जिक्र किया गया है, यहाँ पर जो स्टडी वगैरह हुई थी उसके बारे में। आप इस तरह से वीडियो को पॉज करके पूरा का पूरा रीड कर सकते हैं। टेबल वगैरह आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और जब भी आपको पैसेज में इस तरह से टेबल या कुछ डेटा या ग्राफ वगैरह देखने को मिलेगा ना, तो इससे क्या होगा कि जो क्वेश्चंस होंगे उनका आंसर ढूंढने में आपको आसानी होगा। इजीली आप क्वेश्चंस के आंसर ढूंढ सकते हैं और लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से अगर आ जाता है तब तो भैया बल्ले बल्ले। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से दिया गया है। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है सेकंड पैसेज के अंदर कि based on your understanding of the passage answer the questions given below. यहाँ पर भी आपको वही बोला गया है कि जो भी आपने इस पैसेज को पढ़ा, समझा और इसके बेसिस पे जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आपसे, उसका आपको आंसर देना है इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं हमसे कि does the following statement agree with the information given in paragraph number one. कहने का मतलब ये है कि क्या जो पैराग्राफ नंबर एक में दी गई जानकारी है तो उससे ये जो स्टेटमेंट है वो एग्री होता है या नहीं होता है, इस तरह से ट्रू होगा या फॉल होगा, इस तरह से आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए स्टेटमेंट क्या दिया गया है कि द रिसर्चर्स, यानी कि जो शोधकर्ता होते हैं, जो रिसर्च वगैरह करते हैं, believes that educational institutions have idle resources to study impact of leadership skills on young adults। यानी कि जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है, शैक्षणिक संस्थाएं हैं, उनके पास रिसोर्सेज है जिससे कि वो लीडरशिप स्किल्स ये डेवलप कर सके। किसके अंदर भैया, यहाँ पर आपका जो यंग गबरू जवान लौंडे होते हैं ना, उनके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर ये फॉल इंफॉर्मेशन है, ठीक है, इस तरह से इफ द स्टेटमेंट जो है कॉन्ट्राडिक्ट द इंफॉर्मेशन, कहने का मतलब ये है कि यह कथन जानकारी का खंडन करता है, ठीक है, तो फॉल्स हो जाएगा ये। आगे चलते हैं, दूसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि do you think the researchers of the study aim to change the students outlook towards the development of leadership skills directly और इनडायरेक्टली, ठीक है। Support your answer with the reference to the text, यानी कि जो रिसर्चर्स वगैरह है तो उनका स्टडी जो है ये चेंज करना है स्टूडेंट्स का outlook towards the development of leadership skills, ठीक है। तो आपको जो अपना आंसर है वो लिखना है रेफरेंस टू द टेक्स्ट. तो कुछ इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं कि नो, यानी कि नहीं। The aim of seeking students जो है सो कि perspectives was to enable a better designing creation of the leadership programs in educational institutions, यानी कि छात्रों के दृष्टिकोण जानने का उद्देश्य जो आपका एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है, यानी कि शैक्षणिक संस्थाओं में जो आपका लीडरशिप कार्यक्रम होते हैं उनको बेहतर डिजाइन करना और सक्षम बनाना था। तो इस तरह से आंसर आप लिख सकते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आप देख सकते हैं इस तरह से क्वेश्चंस है और आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है।
चौथा क्वेश्चन देखिए बच्चों, इस तरह से भी क्वेश्चन पेपर में आ सकता है इसी फॉर्मेट में, जैसे कंप्लीट द सेंटेंस, यानी सेंटेंस को, वाक्य को आपको पूरा करना है based on the following statement. ये जो आपको कथन दिया गया है इसके आधार पर, ये स्टेटमेंट जो दिया गया है ना आपको, इसके आधार पर क्या दिया गया है भैया कि more than 50% of the identified students response were keep to participate in the 2014 study, ठीक है। We can say this because, और बिकॉज के बाद यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स कह लीजिए या स्टेटमेंट पूरा करने वाला कह लीजिए वो था। तो यहाँ पर इस तरह से करना है आपको कि 72 आउट ऑफ 130 स्टूडेंट जो है सो कि कंसेंटेड एंड वेयर इंटरव्यूड। कहने का मतलब ये है कि जो आपका यहाँ पर जो स्टूडेंट होते हैं ना, 130 में से 72 छात्र जो होते हैं वो सहमति व्यक्त करते हैं, उनका साक्षात्कार लिया गया है, उनका इंटरव्यू लिया गया है। तो इस तरह से यहाँ पर आपको सेंटेंस कंप्लीट करना था इस स्टेटमेंट के आधार पर, ठीक है। आगे चलते हैं, अब यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन देख सकते हैं, इस तरह से भी क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके, और यहाँ पर इस पैसेज के बेसिस पे क्वेश्चंस आपसे इस प्रकार से पूछे गए हैं, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते चलिए, क्योंकि ये हमारा इंग्लिश का सैम्पल पेपर का पहला वीडियो है, और पहला वीडियो इन द मीन्स की पार्ट वन है ये, ठीक है। और अगर आपने इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दिखाया, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया, तो इससे हमारा मोटिवेशन लेवल बढ़ेगा, हम और भी इंग्लिश के सैम्पल पेपर आपके लिए लेकर के आएंगे, डिफरेंट डिफरेंट सैम्पल पेपर, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे मोटिवेशन बढ़ता है। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसी प्रकार की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हो उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स की वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन हमारे इस तरह से है और आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। मैंने आंसर भी यहाँ पर हाईलाइट कर रखा है, ठीक है। आगे यहाँ पर आप देख ही सकते हैं। अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन बी के अंदर, जो कि आपका क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स वाला सेक्शन रहने वाला है। बेसिकली ग्रामर वाला सेक्शन रहेगा। इस सेक्शन के अंदर आपसे नोटिस हो गया, एडवर्टीजमेंट हो गया, लेटर हो गया, रिपोर्ट हो गया, आर्टिकल हो गया, इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं इस सेक्शन के अंदर आपसे पूछे जाते हैं। और अगर आपको इंग्लिश सब्जेक्ट में अच्छा मार्क्स लाना है तो ये वाला जो सेक्शन है इसको स्ट्रॉन्ग कर लीजिए। इसमें क्या होता है ना, कई सारी चीज़ें होती है, जैसे नोटिस, लेटर वगैरह होता है, इसमें फॉर्मेट का ही नंबर आपको मिल जाता है, ठीक है। आंसर जो लिखेंगे अपने दिमाग से उसका नंबर तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जो फॉर्मेट होता है, जैसे नोटिस का फॉर्मेट होता है, लेटर वगैरह का फॉर्मेट होता है, अगर आप वो चीज़ें याद कर लेते हैं, समझ लेते हैं और उसी फॉर्मेट में अपना लेटर नोटिस लिखते हैं तो उसके अलग से नंबर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ कर लीजिएगा, इस सेक्शन की तैयारी बहुत अच्छे से कीजिएगा, जिससे कि ये हो जाए कि मेरा तो पक्का पक्का है भैया, जो आपका सेक्शन बी है उसमें मेरा एक नंबर भी नहीं कटने वाला है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर जब मैंने अपना बोर्ड एग्जाम दिया था 2019 के अंदर, तो जो सबसे पहला सेक्शन मैंने अटेंड किया था वो सेक्शन बी ही अटेंड किया था, ठीक है।
तो यहाँ पर सेक्शन बी का पहला क्वेश्चन और इस क्वेश्चन पेपर का तीसरा क्वेश्चन क्या है भैया, attempt any one from A and B given below, यानी कि यहाँ पर दो क्वेश्चन आपको दे दिया गया है, दो में से कोई एक क्वेश्चन आपको अटेंड करना है और दोनों ही हमारा यहाँ पर नोटिस होने वाला है। आप देख सकते हैं पहला जो है यहाँ पर वाटर शॉर्टेज को लेकर के आपको नोटिस लिखना है, ठीक है, ये देख सकते हैं। चाहे तो आप ये लिख सकते हैं, मैंने इसके नीचे वाला यानी चॉइस में जो दे रखा है क्वेश्चन ये वाला करके दिखाया आपको कि in the capacity of the president of R W A, ठीक है, रेजिडेंट्स वेलफेयर एसोसिएशन होता है, Mayur Vihar Delhi, write a notice in about 50 words informing all the residents about the power cut for installation of electronic meters seeking their cooperation, ठीक है, यानी कि जो इलेक्ट्रॉनिक मीटर है वो लगाया जाना है, कहाँ पे है भैया, यहाँ पर ये मयूर विहार दिल्ली के अंदर। तो जो भी वहाँ पर निवासी है, रहने वाले लोग हैं, उन सबको जानकारी देना है एक नोटिस के माध्यम से कि भैया यहाँ पर पावर कट होगा, क्योंकि जो मीटर है इलेक्ट्रॉनिक मीटर ये लगाया जाएगा, इसीलिए आप सभी का जो सहयोग है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए, ठीक है। अब इसके लिए आप नोटिस कैसे लिखेंगे, तो बेसिक सा फंडा रहेगा यहाँ पर। सबसे पहले आपको ऊपर लिखना है resident welfare association Mayur Vihar Delhi, ठीक है, ये लिख दिया आपने। उसके बाद आपको लिखना है यहाँ पर नोटिस, फिर आपको एक डेट लिखना है। यहाँ पर मैंने अपने मन से एक डेट लिख दिया है क्योंकि क्वेश्चन के अंदर कोई भी डेट मेंशन नहीं था, ठीक है। अगर क्वेश्चन के अंदर डेट लिखा गया है तो उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर लिखना है, लेकिन अगर क्वेश्चन के अंदर डेट नहीं है तो आप अपने अनुसार जो है यहाँ पर डेट लिख सकते हैं। मैंने यहाँ लिख दिया है अप्रैल सेवन टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, ठीक है। फिर आपका किस चीज़ के लिए नोटिस है भैया, तो पावर कट के लिए नोटिस है। फिर आप अपना बेसिक सा जो फॉर्मेट रहता है नोटिस का, उसके अकॉर्डिंग नोटिस लिख देंगे, जैसे कि this is to inform all the residents of the society that there will be a power cut for four hours on eighth May two thousand twenty three one P M to five P M due to installation of electronic meters, inconvenience is regretted. Krishna Verma, president R W A, ठीक है। यानी कि यहाँ पर यही बताया गया है कि जितने भी निवासी हैं भैया सोसाइटी के रहने वाले, उन सभी को सूचित किया जाता है कि 8 मई को 4 घंटे के लिए बिजली की कटौती रहेगी 8 मई 2023 को, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीटर जो है वो लगाया जा रहा है और जो बिजली कटेगा यानी पावर कट जो होगा वो उसका टाइमिंग क्या रहने वाला है, 1 बजे से लेकर के शाम के 5 बजे तक आपका पावर कट रहेगा। असुविधा के लिए खेद है, ठीक है। कृष्णा वर्मा अध्यक्ष यानी कि आपका president R W A residents welfare association, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना जो नोटिस है वो कंप्लीट कर सकते हैं। अब हम लोग आ गए हैं चौथे क्वेश्चन के अंदर। इसमें भी बोल रहा है कि कोई एक क्वेश्चन आपको अटेंड करना है ए या बी में से, और ये जो चौथा क्वेश्चन रहेगा ये 5 नंबर के लिए आपका रहने वाला है। इसके अंदर बेसिकली इनविटेशन दिया गया है, दो इनविटेशन वाले क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है कि write a formal invitation for the marriage function of your daughter. चाहे तो आप ये वाला क्वेश्चन कर सकते हैं, इसके अथवा में इसके चॉइस में भी एक क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसमें भी आपको ड्राफ्ट इनविटेशन करके दिया गया है कि हाँ भैया इनविटेशन ही लिखना है 50 वर्ड्स के अंदर। यहाँ पर जो है सो कि मेघना मेनन है और ये जो है अपना जो कलीग्स है उनको इन्वाइट कर रही है।
inaugural event of her own investment consultancy firm in the Acer Mall Kozhikode Kerala. ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर भी इनविटेशन दिया गया है, चाहे तो आप ये वाला क्वेश्चन भी कर सकते हैं। मैंने ऊपर वाला क्वेश्चन आपको करके दिखाया है। एक फॉर्मल इनविटेशन आप कैसे लिखेंगे मैरिज फंक्शन के लिए, ठीक है। और ये जो मैरिज फंक्शन है यानी ये जो शादी का समारोह है, ये किसका है भैया? आप ही की बेटी का है, यानी कि आपकी डॉटर का है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आपको लिखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Mrs and mister Madan Sharma यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी कि मदन शर्मा और उनकी वाइफ के बारे में बात हो रही है। Solicit your gracious presence on the जो सो कि auspicious occasion of the marriage of their grand daughter, यानी कि शुभ अवसर पर अपनी गर्म गरिमाई उपस्थिति का अनुरोध करे उनकी पोती की शादी का। अब यहाँ पर पोती कौन है भैया? खुशबू है, ठीक है। डॉटर ऑफ यानी कि ये बेटी किन की है? अमीषा जी है इनकी माता जी, और इनके पिताजी कौन है? राहुल शर्मा जी है, ठीक है। और किनके साथ जो है शादी हो रहा है इनका? नंदलाल जी के साथ हो रहा है, जो कि किसके सन है भैया? यहाँ पर ज्योति जी के सन है, बोले तो यहाँ पर पुत्र है, और कृष्णा शर्मा जी के, ठीक है। तो इस तरह से रहेगा। फिर भैया ये कब हो रहा है आपका? तो 25 मई 2023 को हो रहा है, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर कोई डेट मेंशन नहीं था, इसीलिए मैंने अपने मन से यहाँ पर डेट लिख दिया है, ठीक है। और ये 25 तारीख को तो डेट हो गया। अब टाइम क्या रहेगा? तो यहाँ पर 7:30 पी एम यानी कि शाम को साढ़े सात बजे ये होने वाला है। कहाँ पर होगा? यहाँ पर वेन्यू क्या रहने वाला है? तो वेन्यू रहेगा यहाँ पर red carpet party lawn, Preet Vihar Marg, Delhi, ठीक है। Double one double zero three one ये यहाँ पर एड्रेस रहेगा। इस तरह से यहाँ पर ये होने वाला है। और फिर लिख देंगे आपका with best compliments from Vinod Sharma and all relatives, ठीक है। फिर आप यहाँ पर लिख देंगे आर एस वी पी करके मदन शर्मा, और फिर यहाँ पर ये इस तरह से एड्रेस आ जाएगा, फिर फ़ोन नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर जो इनविटेशन है वो लिख सकते हैं, फॉर्मल इनविटेशन मैरिज को लेकर, ठीक है। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, यहाँ पर इसी क्वेश्चन में आपको अथवा दे रखा है, यानी कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता तो नीचे वाला क्वेश्चन आप ये अटेंड कर सकते हैं। अब हम लोग आ गए हैं पांचवें क्वेश्चन के अंदर। इसमें भी आपको दो क्वेश्चन दिया गया है, ए और बी करके। इसमें से कोई एक क्वेश्चन आपको अटेंड करना है और ये पांचवा क्वेश्चन जो रहेगा ये आपका पाँच नंबर का रहने वाला है, बोले तो फाइव मार्क्स का रहने वाला है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पांचवे के ए में देखिए किस तरह से क्वेश्चन पूछा है कि यू आर कृष्णा या शिवानी। अगर आप लड़के हैं तो आपका नाम होगा कृष्णा, अगर आप लड़की हैं तो आपका नाम होगा शिवानी, ठीक है। Resident of B four sixty five Rohini, you read the following advertisement in a newspaper, draft an application in response to the advertisement, giving your detail resume. कहने का मतलब ये है, ये जॉब लेटर वाला है आपका क्वेश्चन। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिचुएशन वैकेंट करके रहेगा आपका, ठीक है, कि भैया यहाँ पर एक जगह खाली है, कोई है तो आप आ सकते हैं। इस तरह से अखबार में इस तरह से सिचुएशन वैकेंट दिया गया है और आपका नाम दे दिया, तो यहाँ पर आपको जॉब लेटर लिखना है, ठीक है। आप चाहें तो ये वाला क्वेश्चन कर सकते हैं, मैंने इसका अथवा वाला यानी कि चॉइस वाला क्वेश्चन जो है आपको करके दिखाया है, जो कि आपका एडिटर का लेटर होता है ना, वो वाला है। यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि यू आर खुशबू, यानी कि अगर आप लड़की हैं तो आपका नाम होगा खुशबू, अगर आप लड़के हैं तो आपका नाम होगा Nandlal. A student of Bharati public school, आप जो है स्टूडेंट कहाँ के हैं, Bharati public school class twelfth के आप स्टूडेंट हैं। The students are required to cope up with a lot of stress in today's competitive environment. Write a letter to the editor highlighting increasing stress faced by students and suggesting ways and means to combat it. यानी कि आज का ये कंपटीशन भरा माहौल है, इसमें जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके दिमाग पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ जा रहा है, ठीक है। तो इस स्ट्रेस को कैसे कम किया जा सकता है इस कंपटीशन वाले माहौल के अंदर, तो वो सारी चीज़ों का सुझाव देते हुए एडिटर को लेटर लिखना है और बच्चों को बताना है अपने लेटर के माध्यम से जो आप एडिटर को लिख रहे हैं कि कैसे इस कंपटीशन भरे माहौल में अपने दिमाग को शांत रखा जा सकता है और स्ट्रेस को कम से कम लिया जा सकता है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना है। सबसे पहले तो एड्रेस आ जाएगा। एड्रेस कौन सा भैया, कि जो आपका यहाँ पर दिया हुआ है क्वेश्चन के अंदर, जैसे यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर क्या एड्रेस है, भारती पब्लिक स्कूल, तो आपका स्कूल का नाम आ गया, दिल्ली में है भैया आपका स्कूल, तो यहाँ पर इस तरह से लिख दिया। फिर डेट आ जाएगा आपका, यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर डेट मेंशन नहीं था तो मैंने अपने मन से डेट लिख दिया यहाँ पर उन्नीस मई 2023 करके डेट है आपका। फिर आप नीचे लिखेंगे द एडिटर. अब यहाँ पर किस एडिटर को लिखना है वो भी मेंशन नहीं है यहाँ पर, तो हम यहाँ पर अपने हिसाब से एडिटर चूज कर लेते हैं। आपका the editor the Times of India कर दिया मैंने, बहादुर शाह जफर मार्ग, new Delhi double one triple zero two, ये वहाँ का एड्रेस है, ठीक है, ये जो आपका अखबार है उनका। आगे चलते हैं, सब्जेक्ट क्या है हमारा, problem of increasing stress faced by students, यानी कि जो छात्रों में तनाव की समस्या बढ़ रही है ये हमारा प्रॉब्लम है। तो इस तरह से इसके ऊपर ये सब्जेक्ट हो जाएगा आपका। फिर नीचे चलेंगे तो यहाँ पर आप लिख देंगे सर या मैडम जो भी है। फिर आप यहाँ पर अपना जो एडिटर का लेटर है वो लिखना शुरू करेंगे। कुछ लाइनें जो है स्टार्टिंग की ये जो लाइनें हैं ये सभी एडिटर के लेटर में सेम होगा, ये आपका लेटर के फॉर्मेट का ही पार्ट है। जैसे through the columns of your estimate newspaper I would like to express my views on the problem of, ठीक है, ये जो लाइन है आपका ये हर एडिटर के लेटर में एक जैसा ही आपको लिखना है, ठीक है। यानी कि इस इन लाइनों का मतलब होता है कि आपके प्रतिष्ठित समाचार पत्र के माध्यम से मैं अपनी बात को जो है व्यक्त करना चाहता हूँ। अब वो जो भी आपकी बात होगी, जैसे increasing stress among the students due to highly competitive environment, ठीक है, यानी कि जो बच्चों के अंदर स्ट्रेस, जो तनाव है वो बढ़ता जा रहा है, क्यों? इस हाईली कॉम्पिटिटिव वाले इन्वायरमेंट के अंदर, इतना ज़्यादा कंपटीशन से भरा इन्वायरमेंट है, इसीलिए यहाँ पर बच्चों के अंदर जो स्ट्रेस लेवल है या तनाव का जो लेवल है वो दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है।
ठीक है, तो इस हिसाब से अब क्या करना है, आपको अपने हिसाब से लिखना शुरू कर देना है। अगर आपको इंग्लिश आता है प्रॉपर तरीके से तो आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। अगर आपको इंग्लिश नहीं आता है तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा सा बना बना करके लिखना होता है ना, वो आप यहाँ पर बना बना के लिख सकते हैं। जैसे today's world is full of competition, यानी कि आज का जो विश्व है वो प्रतिस्पर्धा कंपटीशन से भरा हुआ है, ठीक है। इस प्रकार से आप यहाँ पर आंसर लिखते हुए चल सकते हैं और यहाँ पर इस तरह से आंसर लिखा हुआ है, वीडियो को पॉज करके आप रीड आउट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपका ये आंसर हो गया। फिर लास्ट में क्या आ जाएगा, योर सिंसियरली, और जो क्वेश्चन में आपका नाम दिया गया था, अगर आप लड़की हैं तो आप यहाँ पर लिखेंगे खुशबू, अगर आप लड़के हैं तो यहाँ पर लिखेंगे आप नंदलाल, ठीक है। यहाँ पर आपका जो ये लेटर है ये कंप्लीट हो जाता है बच्चों। I hope कि आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, अब हम लोग आ गए हैं छठे क्वेश्चन के अंदर। इसमें भी आपको दो क्वेश्चन दे दिया है, ए और बी करके। ए और बी में से कोई एक क्वेश्चन आपको अटेंड करना है। तो यहाँ पर सिक्स के ए में यहाँ पर क्या दिया गया है, इस तरह से दिया गया है कि you believe that all living beings have equal right to live on this earth freely and man has no right to enslave the animals. You feel strongly when you see people being जो है सो कि cruel to animals. Write an article on cruelty to animals in about 150 to 200 words. You are Rajesh या फिर राजेश्वरी। कहने का मतलब ये है कि आप, आपका मानना है कि सभी जीवित प्राणियों को इस पृथ्वी पर स्वतंत्र रूप से रहने का समान अधिकार है, ठीक है भैया, और मनुष्य को जानवरों को गुलाम बनाने का कोई अधिकार नहीं है, ठीक है। गुलाम बनाने का कोई अधिकार तो है नहीं, स्लेव हम उनको बना नहीं सकते, ये बिल्कुल सही बात कही है। फिर आगे देखिए बताया गया है कि जब आप यहाँ पर लोगों को जानवरों के प्रति क्रूर होते हुए देखते हैं तो आपको बहुत बुरा लगता है। हाँ, बुरा तो लगता है भैया, जब आदमी लोग जानवरों के साथ बुरा होते हैं, बुरा करने लग जाते हैं। जैसे आप देखते होंगे कई बार क्या होते हैं, जो पालतू कुत्ते होते हैं उनको घर के अंदर बहुत लंबे समय तक बांध के रख दिया जाता है। ऐसे एक इंसान को बांध करके रख दो एक घर के अंदर, देखो कैसे वो तड़पने लगेगा, बोलेगा मुझे बाहर जाना है, मुझे कैद करके रख दिया। लेकिन क्या होता है, पालतू कुत्तों को, बिल्लियों को कई बार क्या करते हैं, बांध के रख देते हैं, कई कई दिनों के लिए छुट्टी पर चले जाते हैं और वो घर में ऐसे बंधे रहते हैं। तो इसीलिए क्या होते हैं, कई बार वो चिड़चिड़े भी हो जाते हैं, गुस्से में भी आ जाते हैं, जैसे उनको खोला जाता है वो काट लेते हैं तुरंत ही किसी को, ठीक है। तो इंसानों को जानवरों के साथ ऐसा करने का कोई भी अधिकार नहीं है, वो इंसानों के गुलाम बिल्कुल भी नहीं है। आप जब ऐसा देखते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। पशुओं के प्रति क्रूरता पर, यानी जो जानवरों के ऊपर जो एनिमल्स होते हैं उनके ऊपर ये जो क्रूरता की जा रही है, उस पर लगभग आपको डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में एक जो है यहाँ पर क्या लिखना है, आर्टिकल लिखना है, ठीक है। आपका नाम भी यहाँ पर दिया गया है, अगर आप लड़के हैं तो आपका नाम होगा यहाँ पर राजेश, अगर आप लड़की हैं तो आपका नाम होगा राजेश्वरी, ठीक है। तो यहाँ पर आर्टिकल राइटिंग है, तो इस तरह से आप कर सकते हैं। और इसके अथवा में इसके चॉइस में भी आपको एक क्वेश्चन दे दिया है। क्या दिया है भैया यहाँ पर क्वेश्चन की write a report on cleanliness drive recently held in your school, यानी कि हाल ही में आपके विद्यालय में आयोजित स्वच्छता अभियान पर एक रिपोर्ट आपको लिखना है, ठीक है। तो मैंने ये वाला क्वेश्चन आपको करके दिखाया है, आप ये वाला भी कर सकते हैं क्वेश्चन, आपकी मर्जी है, जो भी क्वेश्चन आपको आता है अच्छी तरीके से वो आप कर सकते हैं।
आगे मैं आपको आर्टिकल वाला भी एक क्वेश्चन ला करके दिखाऊंगा, जो अगला सैंपल पेपर लाऊंगा ना उसके अंदर आपको आर्टिकल वाला भी, वाला भी एक क्वेश्चन करके दिखाऊंगा कि आर्टिकल आप कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको रिपोर्ट बता देता हूं कि रिपोर्ट आप कैसे लिख सकते हैं। रिपोर्ट लिखने का एक बेसिक फंडा ये है, इसमें उतना कोई फॉर्मेट का रोल नहीं होता है, ये रहेगा कि ये मोस्टली पास्ट में लिखा जाता है रिपोर्ट, ठीक है। तो इस चीज के ऊपर खास ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर रिपोर्ट कैसे लिखा गया है उसको थोड़ा देख लीजिए। जैसे यहाँ पर टॉपिक आ गया आपका कि रिपोर्ट ऑन क्लीनिनेस ड्राइव, यानी कि स्वच्छता अभियान पर ये रिपोर्ट हमारा होने वाला है बाय नेहा हेड गर्ल, ठीक है, नेहा हेड गर्ल के द्वारा। उसके बाद आपका यहाँ पर रिपोर्ट पूरा का पूरा शुरू हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं Sarvodaya Kanya Vidyalaya Majlis Park undertook a cleanliness drive during the month of April 2023 in uh, accordance with Clean India campaign. The school uh, जो है सो कि chalked out monthly plan to organize uh, जो है सो कि numerous activities such as skits, debates, speeches, poster making etc, ठीक है, यानी कि एक्सेट्रा। कहने का मतलब यह है कि सर्वोदय कन्या विद्यालय मंजलिस पार्क ने स्वच्छ भारत अभियान के अनुरूप आपका अप्रैल 2023 महीने में क्या किया, एक स्वच्छता अभियान चलाया और स्कूल ने नाटक, वाद विवाद यानी डिबेट जो होता है आपका, भाषण, पोस्टर मेकिंग आदि जैसे कई गतिविधियों को आयोजित करवाया, ठीक है। इस तरह से आपका यहाँ पर रिपोर्ट आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिपोर्ट लिखा गया है और पूरा का पूरा रिपोर्ट आप इस तरह से लिख सकते हैं। वीडियो को पॉज करके रीड करना चाहें तो रीड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा रिपोर्ट। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। बस बच्चों यही था आज का ये वीडियो। अब हमारा आ जाएगा सेक्शन सी जो कि आपका लिटरेचर वाला रहेगा। इसको हम लोग करेंगे पार्ट टू वाली वीडियो में। इस वीडियो में हमने सेक्शन ए प्लस में सेक्शन बी देखा। अब जो हमारा सेकंड पार्ट वाला वीडियो आएगा उसके अंदर हम लोग सेक्शन सी को देखेंगे पूरे पार्ट टू वाली वीडियो के अंदर, ठीक है। आई होप कि आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा।
तो बस बच्चों यही था आज का ये वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करेंगे उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, Vidyalay Study Point को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। और जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हैं उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। और आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।